नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे Vernier Height Gauge के बारे में। Vernier height gauge fitting shop या मशीन शॉप में इस्तेमाल होने वाला मार्किंग टूल और मेजरमेंट टूल होता है। Vernier Height Gauge की मदद से हम जॉब या वर्कपीस के ऊपर मार्किंग कर सकते हैं और इस गेज की मदद से हम जॉब या वर्कपीस की जो हाइट है उसको भी मेजर कर सकते हैं, माप सकते हैं, या फिर दो सरफेस के बीच की जो हाइट का डिफरेंस है उसको भी मेजर किया जा सकता है। और इस गेज की मदद से सिर्फ स्ट्रेट मार्किंग की जा सकती है, बिल्कुल सीधी मार्किंग। कर्व या फिर सर्कल इसके द्वारा हम मार्क नहीं कर सकते, स्ट्रेट मार्किंग करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। Vernier Height Gauge की जो एक्यूरेसी है वो वर्नियर कैलिपर की तरह ही होती है। जैसे हम वर्नियर कैलिपर को रीड करते हैं उसी तरह से Vernier Height Gauge को भी रीड किया जाता है। अब बात करते हैं Vernier Height Gauge के क्या-क्या पार्ट्स होते हैं, जैसा आपको डायग्राम में नजर आ रहा है। सबसे पहले हम बात करेंगे बेस की, जो बिल्कुल बॉटम में है। बेस जिसके ऊपर ये पूरा माउंट होता है, सभी पार्ट्स बेस के ऊपर ही माउंट हैं। और बेस को हम सरफेस प्लेट या फिर मार्किंग टेबल पर इसको रखा जाता है। बेस हमें स्टेबिलिटी और रिजिडिटी प्रोवाइड करता है। उसके बाद जो Vernier Height Gauge है ये स्टेनलेस स्टील का बना होता है और वर्टिक जो बेस है, बेस के ऊपर ये वर्टिकल बार होती है जिसे हम बीम भी कहते हैं। और वर्टिकल बार के ऊपर ही मेन स्केल होता है। और ये जो मेन स्केल है इसकी जो डिवीज़न है वो सेंटीमीटर में होती है। और इसकी जो रेंज है, यहाँ पर ये 30 सेंटीमीटर की इसकी रेंज है Vernier Height Gauge की, 45 सेंटीमीटर का भी होता है, 60 सेंटीमीटर का भी Vernier Height Gauge होता है। अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट हम अलग-अलग रेंज के जो Vernier Height Gauge है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आता है स्लाइडिंग हेड। नाम से ही पता चल-, चलता है स्लाइडिंग, कि जो स्लाइडिंग हेड है ये वर्टिकल बार के ऊपर स्लाइड करता है कि हमें मार्किंग कितनी किस हाइट पर करनी है या किस सरफेस की हाइट कितनी है, उस हिसाब से हम स्लाइडिंग हेड को वर्टिकल बार के ऊपर ऊपर या नीचे स्लाइड कर सकते हैं। और जो स्लाइडिंग हेड है इसके ऊपर ही एक वर्नियर स्केल होता है जिसमें एक साइड पर तो इंचीज में होती है डिवीजन और दूसरी साइड पर एमएम में डिवीजन होती हैं। और इस पे देखें दो लोक नट इस पे लगे हैं, यहाँ ऊपर एक एक्सिलरी हेड है। लोक नट की मदद से हम इसको डिजायर्ड पोजीशन पर लॉक कर देते हैं। उसके बाद अगर हमें थोड़ा बहुत चेंज करना है डायमेंशंस में तो हम फाइन एडजस्टमेंट स्क्रू की मदद से थोड़ा चेंज कर सकते हैं। स्लाइडिंग हेड के साथ यहाँ पर ब्रैकेट लगा होता है और ब्रैकेट जो है उस पर एक क्लैंप लगा होता है, क्लैंप के ऊपर एक क्लैंपिंग स्क्रू होता है। और इस ब्रैकेट में हम अलग से जब हमें मार्किंग करनी है या हाइट मेजर करनी है अलग से जा को इंसर्ट किया जाता है, उसे हम कहते हैं स्क्राइबिंग जा। स्क्राइबिंग जा को हम इसमें क्लैंप में इंसर्ट करके क्लैंपिंग स्क्रू, स्क्रू की मदद से इसको टाइट कर दिया जाता है। स्क्राइबिंग जा को हम ऑफसेट स्क्राइबर भी कहते हैं। और इसके आगे की जो टिप है जिसको मार्किंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है वो कार्बाइड टिप होती है। उसकी हार्डनेस बहुत ज़्यादा होती है और वो जल्दी से वियर भी नहीं होता, तो मार्किंग करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है।
उसके बाद अगर हम बात करें जो Vernier Height Gauge है, इस पे जो रीडिंग है वो किस प्रकार से ली जाती है, तो Vernier Height Gauge का जो लीस्ट काउंट होता है वो होता है जीरो दशमलव जीरो दो एम एम। ये वो मेजरमेंट होती है जो किसी भी जिस इंस्ट्रूमेंट का जो लीस्ट काउंट है वो उसका मिनिमम मेजरमेंट है जो हम इस पे मेजर कर सकते हैं। तो सबसे पहले जैसे हमें हाइट को मेजर करना है तो इसमें क्या है कि हम दो रीडिंग देखते हैं। जो पहली रीडिंग है, फर्स्ट रीडिंग, सपोज मान लीजिए हमने एक मेजर किया और पहली जो रीडिंग है वो हम मेन स्केल पर देखेंगे। अब मेन स्केल पे क्या है, जो सेंटीमीटर में डिवीजन है, तो सपोज करो पहली रीडिंग आई हमारी चार सेंटीमीटर, अगर इसको एम एम में कन्वर्ट करें तो ये हो जाएगा फोर्टी एम एम, तो चार सेंटीमीटर। उसके बाद थोड़ी सी अगर मैचिंग फिर देखेंगे जो वर्नियर स्केल है वो कहाँ पर किस रीडिंग के साथ मैच करता है मेन स्केल पर, तो सेकंड रीडिंग आएगी हमारी वर्नियर स्केल थे स्केल से, सो मान लीजिए वो आ गई सिक्सटीन, तो सिक्सटीन क्या है वो एम एम में होगी। तो फाइनल रीडिंग क्या होगी, जो फर्स्ट रीडिंग है plus second reading, second reading को हम लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो 40 प्लस सिक्सटीन इंटू जीरो पॉइंट जीरो टू जो लीस्ट काउंट है इक्वल टू 40 प्लस जीरो पॉइंट थ्री टू, तो हमारी जो फाइनल रीडिंग आएगी वो आएगी चालीस दशमलव तीन दो एम एम। तो इस प्रकार से हाइट को मेजर किया जा सकता है। तो दोस्तों जो Vernier Height Gauge के बारे में हमने आज डिस्कस किया, इसका फंक्शन क्या है, कहाँ इसको इस्तेमाल किया जाता है और इसके क्या-क्या पार्ट्स होते हैं। और Vernier Height Gauge को यूज करने से पहले क्या होता है कि हम एक बार इसको नीचे लेके आते हैं स्लाइडिंग हेड को, और जो जीरो जीरो की मैचिंग की जाती है, जो जीरो जीरो की मैचिंग अगर नहीं है, सपोज थोड़ा बहुत हमें एरर आ रहा है, तो क्या है कि यहाँ पर जो एडजस्टिंग स्क्रू है इसकी मदद से मेन स्केल को एडजस्ट किया जाता है और जीरो जीरो की मैचिंग की जाती है रीडिंग लेने से पहले। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।